तो आज हम पहुंच गए हैं दुनिया की सबसे उंची सीव परतिमा विश्वास अवरुपम में इसकी उंचाई है 399 फिट और सबसे पहले हम अंदर एंट्री करते हैं तो इसके लिए हमको लेनी पड़ेगी यहां से टिगट और टिगट की प्राइस है टोटल 400 रुपे 200 रुपे तो आप यदि अभी जैसे नीचे से देख रहे हैं इसके लिए और 200 रुपे यदि आपको मूर्ति के अंदर से होकर उपर तक दर्सन करने हैं इसके लिए आपको 200 रुपे के अलग टिगट लेनी पड़ेगी और इस टाइप का आपको एक हाथ पर बांधने के लिए बेंड दिया जाएगा जिसको आपको बांधना जरूरी है इसके बांधे बिना आपको अंदर एंडरी नहीं मिलेगी तो अभी हम ये जो रस्ता बनाया हुआ है इससे आगे की तरफ जा रहे हैं और ये अभी बेक साइड आपको मूर्ति का दिख रहा है 309 फिट की हाइट है इस मूर्ति की और अभी हम इसके एक साइड में पहुंच गए हैं और यदि आप सामने की साइड में देख रहे हैं तो छोटी सी आपको एक और मूर्ति दिखाई दे रही है ये इसी मूर्ति का एक छोटा रूप त्यार करके नीचे रखा हुआ है और ये देखे मैं तोड़ा आपको जूम करके दिखा देता हूँ पेर देखे कितना बड़ा विसाल का ये पेर है और ये जो छोटी मूर्ति है इसको पहले आपको मैं पास में ले जाके दिखाता हूँ तो जो में मूर्ति हम उपर देखने जा रहे हैं उसका एक छोटा रूप यहाँ पर आपको सामने देखने को मिलेगा और यहाँ पर मुझे सबसे अच्छी चीज लगी कि इतनी यहाँ पर हर्याली है बहुत सारे तरे तरे के पेड़ पोदे यहाँ पर लगाए वे हैं इकाउन बीगा जमीन की जो पाड़ी है उस पर यह पूरी मूर्ति बनी हुई है और दोस्तों आपको जानकर हेरानी होगी इस मूर्ति को बनने में 10 साल का समय लग गया यह जो आप देख रहे हैं इसमें 10 साल का समय लग गया और यह आप सामने जो मूर्ति के नीचे गेट देख रहे हैं यहीं से आपकी एंट्री होती है और सबसे अच्छी बात है कि आपको जूते चपल और यहां तक की सोक्स भी बहार उतार कर ही अंदर जाना होता है अंदर जाने के लिए देखे बिल्कुल फाइव स्टार लक्षरी यहां पर ओपिस टाइप का पूरा नीचे ब मूर्ति के जो कान का कुंडल है उसके नीचे हम अभी खड़े हैं और यह हाइट है अभी लगवक 280 फिट की और इसके साथ ही यहां पर नाग भी बनाया हुआ है यह देखे यह तो नाग का कुंडल है और इसके साइड में आप देखेंगे तो यहां पर नाग बनाया हुआ ह इस मूर्ति को बनाने में 3,000 टन इस्टील और लोहा लगा इसके अलावा मूर्ति के अंदर 4 लिफ्ट और 3 सीडियां इसके अंदर इस्तमाल की गई है जो आपको उपर के साइड में लेके जाती है अब आप यहां से देखे यहां पर काच का रस्ता बनाया हुआ है काच का बिरिज बनाया हुआ है और यहां पर आप एक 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 करके सभी लोग जाते है इसको देखने में थोड़ा एक रोमांच कारी अन्बो होता है और बहुत लोग यहां पर जाते हैं तो डर भी जाते हैं क्योंकि सीधा नीचे दिखता है और 280 feet से ज़्यादा की height है तो जिनका पहले कभी काम नहीं पड़वा इस तरही की जगे जाने के लिए तो वो थोड़ा सा यहां पर डर जाते हैं इसके अलावा मैं आपको बता दूँ इस मूर्ती में 2500 km की speed से भी यदि हवा चल जाए तो भी कोई फरक पढ़ने वाला नहीं है यहां पर देखिए यह बहुत इशांदार एक तिरसुल बनाये हुआ है इसी काज के रस्ते से यदि आप आगे जाएंगे तो तिरसुल बनाये ह और बहुत लंबे चोड़े एरिया में देखिए पेड़ पोदे लगाए हुए हैं और यहां पर नीचे रोडे बने हुए हालांकि टिगट 400 रुपे का है लेकिन जितनी ये लोग सर्विसेस दे रहे हैं मदन जी पालिवाल ने इस मूर्ती का निर्मान कराया है वो देखके लगता है कि टिगट की जो प्राइस से वो बिलकुल वर्थीट है क्योंकि बहुत अच्छी यहां पर सिक्यरोटी का सिस्टम किया गया है इतनी उंचाई पर बच्चे भी जाते हैं माईलाएं भी जाती है तो सबके लिए प्रोपर सिक्यरोटी का सिस्टम किया गया है उपर गुछ नंभर्स की बात करें तो यह जो नंदी मराज है इनकी लंबई है67 फिट और मूर्थी के आप चेरे और जटा की बात करें तो वो है बेतर फिट आंख है 18 फिट शीना है बेतर फिट का पेट है 60 फिट हाथ 40 फिट आसन मुद्रा जो है 75 फिट की पंजा है 65 तिरसुल है 191 फिट का कुंडल 9 फिट नाग जो बनायवा है वो है 31 फिट का और यहाँ पर भगवान सीव को द्यान और अलड मुद्रा में दिखाया गया है इस मूर्ति को बनाने में 10 साल और 300 करोड रुपे की लागत है बहार आपको बहुत सांदार पार्किंग मिल जाता है जहाँ पर आप अपने वाहन खड़े कर सकते हैं यदि आपके साथ में कोई बेग वगरा भी है सामान है उसको रखने के लिए भी यहाँ पर अच्छे से अनंदर इस्टोर बनाया हुआ है 300 करोड रुपे की लागत से बने इस मूर्ति के लिए मदंजी पालिवाल को देशी ट्रेवलि झाल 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 झाल